Hello and welcome to life in layers. मैं संदीप आज आपको बताने वाला हूँ ऑल blending modes explained की playlist के अंदर जो लास्ट ग्रुप है, जो है हमारा component category, और component category के अंदर भी दो जो लास्ट blending modes बचे हैं वो है कलर और Luminosity. शायद ADOBE ने लास्ट में इसलिए रखे हैं ना कि बहुत कंफ्यूजिंग है, और इनको अगर आप समझोगे तो एक चीज़ आपको थोड़ी सी क्लियर हो जाएगी। मतलब क्लियर क्या हो जाएगी, थोड़ा सा आपको एक फंडा है वो आपको और समझ में आ जाएगा कलर्स को लेके, एच एस एल से रिलेटेड जो चीज़ें हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं बताता हूँ ये हैं क्या। बहुत इंटरेस्टिंग blending modes हैं। तो देखिए मैंने एक, एक, एक ये एक लेयर ली हुई है, एक शेप ली हुई है, रेक्टेंगल है, पूरे उस पर फिल किया हुआ है रेड कलर, और एक मैंने एक ये एक इमेज लिया हुआ है। ये इमेज सिर्फ इसलिए लिया है क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे कलर्स हैं, और मैंने एक ग्रे कलर का एक रेक्टेंगल लिया हुआ, ठीक है। अभी देखिए मैंने क्या किया, इस ग्रे रेक्टेंगल को मैंने अभी इनविजिबल कर रखा है। मैंने इस लेयर का जो blending mode है वो किया मैंने कलर। कलर कुछ कुछ जाना पहचाना सा कुछ आपको इसमें इफेक्ट नहीं दिख रहा है। अगर आपने पुरानी क्लासेस देखी हैं तो आप लोगों को पता होगा कि कुछ कुछ hue में भी ऐसा सा ही हमको इफेक्ट देखने को मिलता था। ये देखिए, पर आपने hue में ध्यान दिया होगा कि जो hue है ना, ये देखिए hue में वो सिर्फ hue चेंज करता था, उसको saturation से कोई मतलब नहीं होता था। saturation से उसको कोई मतलब नहीं है कि उस कलर, उस hue का saturation कितना है, वो hue को hue से रिप्लेस कर रहा है। जैसे आपने अगर premiere Pro की मेरी क्लासेस देखी हो तो उसमें एच एस एल कर्व में मैंने बताया था hue को hue से चेंज कर दो, हाँ कर दो, तो उसने वो यही कर रहा है, पर saturation को वो, वो कंसिडर नहीं कर रहा है। पर एक्चुअली जो हमारा कलर blending mode होता है वो हमारा saturation भी इसमें इंक्लूड करता है। अब देखिए saturation कैसे, एच एस एल मतलब hue और saturation आपको, hue और saturation आपको ब्लेंड लेयर, ये जो लेयर है ऊपर वाली लेयर, इसका मेंटेन करना है, और जो ल्यूमिनेसेंस है, ब्राइटनेस है, वो आपको नीचे वाले लेयर की मेंटेन करनी है। मतलब ब्राइटनेस जो वैल्यू है इसके अंदर वो इसी की रहेगी, ओवरऑल जो रिजल्टिंग आउटपुट है उसमें जो ब्राइटनेस है वो इसकी रहेगी, पर आपको hue और saturation इसका मेंटेन करके चलना है। कलर blending mode ये कहता है कि ब्लेंड लेयर के अंदर, कलर blending mode ये कहता है कि ब्लेंड लेयर के अंदर hue और saturation कंसिडर करो, और बेस लेयर के अंदर आपको ब्राइटनेस कंसिडर करके चलनी है और जो रिजल्टिंग आउटपुट आएगा वो आप मुझे दिखा दो। और कलर blending mode का एक और अच्छी चीज़ है, देखिए अगर मैं जैसे ही ये ग्रे वाला मैं रेक्टेंगल ऑन करता हूँ वो उसको भी मुझे ग्रे ही दिखा रहा है, पर ये चीज़ हमारी hue वाले blending mode में नहीं थी। hue वाला जो blending mode था वो हमारे ग्रे स्केल पे काम नहीं करता था। क्यों? क्योंकि grey scale actually saturation zero, grey scale का मतलब होता है saturation ज़ीरो। देखिए अगर मैं आपको इसमें ग्रे स्केल दिखाऊं, ये, ये जो लेफ्ट हैंड पार्ट है पूरा का पूरा, ये पूरा ग्रे स्केल है। देखिए यहाँ कलर देखिएगा, वाइट, फिर ग्रे और ब्लैक, और saturation देखिएगा, saturation इसके अंदर ज़ीरो ही रहता है। तो ग्रे स्केल में मतलब saturation आपका ज़ीरो पूरा का पूरा, इसलिए वो उस पर कोई इफेक्ट नहीं डाला क्योंकि वो saturation को काउंट ही नहीं करता, saturation उसमें ज़ीरो भी है। पर कलर वाले के अंदर वो जो ग्रे स्केल है उस पर भी काम करता है, उस पर भी वो काम करेगा। क्यों? क्यों करेगा? क्योंकि मैंने कहा ना कि जो ब्लेंड लेयर है, ब्लेंड लेयर के अंदर आप देखिए मेरा saturation कितना है, हंड्रेड परसेंट। तो ऑब्वियसली उसको जो saturation और जो hue रखना है वो उसको अपनी ब्लेंड लेयर का रखना है, इसलिए वो ग्रे स्केल पे भी आपको इफेक्ट दिखा रहा है। और जो ल्यूमिनेसेंस है वो आपको बेस लेयर की दिखाएगा, जो ल्यूमिनेसेंस है वो बेस लेयर की रहनी चाहिए, ठीक है। ये तो था हमारा कलर blending mode. अब वही हमारा ल्यूमिनेसेंस, ये जो Luminosity, luminosity blending mode है वो क्या करता है, ल्यूमिनेसेंस बोलते हो ब्राइटनेस, वो इस वाले ब्लेंड, इस वाले कलर की रखेगा, सॉरी लेयर की रखेगा। जो ब्लेंड लेयर के अंदर जो हमारा ब्राइटनेस लेवल है उसको मेंटेन करेगा, और hue और saturation वो नीचे लेयर का रखेगा। Luminosity हमारा जो ब्लेंड मोड है वो ये करता है, ऑपोजिट करता है। मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ कि जो कलर blending mode है, कलर blending mode जो है उसमें क्या होगा कि जो ब्लेंड लेयर है, जो ऊपर वाली लेयर है, अपर लेयर है, hue और saturation उसका कंसिडर किया जाएगा, और जो Luminosity है वो बेस लेयर मतलब नीचे लेयर की मेंटेन करी जाएगी और आपको आउटपुट दे दिया जाएगा। वहीं Luminosity जो ब्लेंड मोड है वो क्या करता है कि ल्यूमिनेसेंस या ब्राइटनेस वो रखेगा आपकी ब्लेंड लेयर की, और जो hue saturation है वो रखेगा इसका। अब ये हमारी इमेज डार्क क्यों, डार्क सी क्यों हो गई, फेडेड सी क्यों हो गई, क्यों? क्योंकि एक्चुअली इस वाली लेयर के अंदर जो मेरा ब्राइटनेस है वो फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, इसलिए उसने इस लेयर की ब्राइटनेस 50% कर दी, मतलब उसको 50% इसको kind of a down half कर दिया उसने इसका, इसको उसने हाफ सा कर दिया इसकी ब्राइटनेस को। पर हाँ, hue saturation उसने इसी का मेंटेन किया हुआ है, hue saturation इसी का मेंटेन किया हुआ है। आ, शायद समझ में आया होगा आपको। एक बार इसको ट्राई करना, जो मैंने किया है ना उसी को ट्राई करना। पर मैं आपको, मैंने कहीं ये चीज़ देखी नहीं है, मैं चीज़ मैंने कहीं सुनी नहीं है, पर मैं एक चीज़ जानता हूँ एच एस एल के बारे में, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, पर हमेशा ये ध्यान रखना कि आप hue और saturation से ज़्यादा पावर होती है ब्राइटनेस के अंदर। आप hue कुछ भी रखिए, आपने saturation 100% कर दिया, पर अगर आपने ब्राइटनेस ज़ीरो कर दी ना, कलर ब्लैक हो जाएगा। ब्राइटनेस एक्चुअली लाइट है, Luminosity मतलब लाइट है। कोई भी कलर हमको कब दिखता है? जब उसके ऊपर लाइट पड़ती है। अगर लाइट ही नहीं है तो कलर का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, आप उसको देख ही नहीं सकते हो। तो आप ये मान के, हमेशा मान के चलना कि ब्राइटनेस मतलब बॉस है इनकी। आप, आप कोई hue है, कोई भी आपका कलर है, hue है, उसके अंदर आपको उसको इंक्रीज करना है, तो आप उसकी क्या करोगे, saturation इंक्रीज कर दोगे, है ना। आप hue को इंक्रीज करोगे तो उसका saturation इंक्रीज कर दोगे। पर अगर आपने उसका ब्राइटनेस इंक्रीज किया तो वो कलर कितना ज़्यादा चमक रहा है, भैया रुक जा, वो कलर कितना ज़्यादा चमक रहा है, ब्राइट है, आप उस पर लाइट डाल रहे हो, लाइट डाल रहे हो, आप सोचो एक्चुअली आप उस पर लाइट डाल रहे हो, अगर आपने लाइट बंद कर दी तो ख़त्म। तो मेरा ये मेरा एक मानना है, मैं मानता हूँ जब भी मैं कुछ किसी जगह काम करता हूँ तो मेरी खुद की अंडरस्टैंडिंग है ये, पता नहीं बाकी लोगों की भी शायद हो, कि ब्राइटनेस, ब्राइटनेस सबसे ज़्यादा पावरफुल है, सबसे ज़्यादा पावरफुल है <laughs> ब्राइटनेस। तो Luminosity मैं इसलिए बोल रहा था कि ये दोनों blending mode काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इनका यूसेज मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली कर्व्स में जब हम लोग कर्व्स लगाते हैं तब हमको इसका यूज़ समझ में आएगा, मैं बताऊंगा इसका यूसेज भी। तो शायद आप दोनों, आपको इनका बेसिक फंडा समझ में आ गया होगा। एक बार ज़रूर दोबारा ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को, आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगा, ठीक है। ओके, दो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, एक, एक ऊपर काम कर रहा है, एक नीचे से काम कर रहा है, ऐसा है। <laughs> चलिए ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास तो इसकी आपको यूसेज के ऊपर ही होने वाली, क्योंकि blending mode आज ख़त्म हो गए। एक दो blending mode है, पास थ्रू है, मैं कुछ ना कुछ ना कुछ ऐड करता हूँ। आफ्टर इफेक्ट्स के कुछ blending modes एक्स्ट्रा हैं, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगा जब भी होगा, पर एक्चुअली जो बेसिक blending modes हैं वो मेरे इसमें ख़त्म हो गए। तो चलिए आशा करता हूँ आपको ये एक प्लेलिस्ट अच्छी लगी हो। और देखिए अंडरस्टैंडिंग ज़रूर रखिएगा सारे blending modes की, भले ही आपको यूज़ हो या ना हो। अभी मेरे को इतनी ज़्यादा मतलब मुझे रिकॉल नहीं करना पड़ता, मेरे को याद हो गए हैं blending modes एक्चुअली, इतने यूज़ किए, इतना ट्रायल लिया है ना, इतना ज़्यादा ट्रायल लिया कि blending modes आपको ट्रायल करना ही पड़ता है। आपका रिजल्टिंग आउटपुट क्या चाहिए, पहले आप ब्लेंडिंग मोड ट्रायल लोगे, फिर उसके बाद उनकी फिल ओपेसिटी से ट्रायल लोगे, तो बैठ जाते हैं। <laughs> चलिए ओके, बाय बाय, रात बहुत हो गई है। <laughs> गुड नाइट।